कि जो हमारी बात सुने, समझे और फिर हमें राय दे तब जाकर के एक एक्सपर्ट से हमें सला लेना चाहिए कि हम किस तरीके से इस मैटर को रिजॉल्ब करें और वो सला उनको दे जो उनके इंवार्मेंट में सेट अप होती है तो उससे सबसे ज़्यादा एड्वांटेज जो कॉंसलिंग लेने आए है उनको यह को कि उसी इंवार्मेंट पर उनको जाना है वहीं पर उनको अपनी कोपिंग स्टाइजी को अडॉप्ट करना है नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे कॉंसलिंग के बारे में और आने वाले टाइम में आपको काफी वीडियोज मिलेंगे जहां पर भी कॉंसलिंग की जरुत होती है साइकॉलोजी और साइकार्टरि डिसॉर्डर में तो दोस्तों कॉंसलिंग के बारे में बात करने के लिए आज जह हम हरसा डॉक्टर सारिका बिसारिया तो माम बताएए वाट इस कॉंसलिंग सर कॉंसलिंग का मतलब है राय देना पर इससे इंपोर्टेंट ज़्यादा यह है कि जो हमारी बात सुने समझे और फिर हमें राय दे इस एक एक एक्जांपल से आपको बताती हूँ कि एक बच्चा है वो अपने केरियर को चूज कर रहा था अपने रायटिंग कंटेंट के लिए कि उसको लिखना अच्छा लगता था और वो लिटरेचर में काफी अच्छा परफॉर्म भी करता था हमेशा से स्कूल में और वो चाहता था कि वो अपना केरियर उसी में पर्सियू करें क्योंकि वो को केरिकुलम एक्टिविटीज में थेटर करता था अपने स्कूल में प्लेस करता था और लिखता भी था पोईट्री बगारा भी करता था पर माबाप का कहना था कि वो medical ले या engineering की तरफ जाए क्यों क्योंकि वो पढ़ने में तो अच्छा है सारे subject में achieve करता है intelligent भी है पर बच्चे का कहना था कि नहीं मुझे अपना career ही इसमें pursue करना है तो क्यों ना मैं humanities में शुरू से जाँ तो ये उनके अंदर disagreement काफी दिनों तक चला और उससे उस बच्चे के अंदर है कि anxiety create हो गई कि मेरी बात नहीं सुन रहे है आप मुझे प्यार तो बहुत करते हो पर मेरी बात समझ क्यों नहीं रहे मैं क्यों चाहता हूँ मैं क्यों शुरू से humanities के तरफ जा रहा हूँ पर माबाब का कहना था कि तुम हमें नहीं समझ रहे हो इसमें career नहीं है अगर तुम engineer बन जाओगे डॉक्टर बन जाओगे फिर तुम कितना भी drama या poetry लिखना लेकिन पहले अच्छे से पढ़ लिख लो तो उसने का अगर पढ़ लिखना है मुझे तो मैं literature तो humanities पढ़ रहा हूँ अगर मुझे लगा कि मैं यहां career नहीं बना पाँगा तो मैं अपनों career option और भी choose कर सकता हूँ मेरा limited नहीं है तो उन दोनों में disagreements काफी चल रहे थे जिसके कारण उस बच्चे में panic attacks और anxiety stress के कारण हो गई थी तो उनकी family doctor ने कहा जाकर आप एक expert से career counselor से या psychologist से मिले और सला ले ले जब वो आए मैंने उस बच्चे को अच्छे से सुना समझा कि वो क्यूं चाहता है अपने career path को choose करने के लिए humanities को और माबाब का भी सुना कि वो अपने बच्चे को safe life देना चाहते थे और society में भी एक कहने के लिए बहुत अच्छा होता है कि उनका बच्चे engineer है, doctor है, lawyer है या MBA करा है तो उनका society point of view से उसके future point of view से मानना ठीक थीक था पर जब बच्चे को पूरा सुना समझा उसकी history ली तो उसने बहुत अच्छे से बताया कि मैं career का जो मेरा perspective है, वो बहुत broader है बाद में parent ने भी क्योंकि disagreement से आये थे वो सुन नहीं रहा था, समझ नहीं रहे थे यह कहना था कि मेरे माबाब प्यार तो करते हैं, पर मेरी बात मानते नहीं है, मुझे सुनते नहीं है हमने बच्चे के साथ दो सेशन करें, उसको पूरा सुना समझा और उसके यह देखे कि वो कहां पर स्ट्रोंग है और किसलिए वो यह decision को लेना चाहता है तो फिर parent का सेशन हमने लिया और उनको बताया कि आपके बच्चे में anxiety या stress क्यों है, क्योंकि आप उसकी बात नहीं सुन रहे हैं, और वो यह समझाना चाहता है कि क्यों वो इस career को option को choose कर रहा है पर disagreement है आप लोगों के तो यहाँ पर उसमें anxiety create हो गई, stress create हो गया, अगर हम बच्चे की बात को माने, उसको humanities की तरफ ले जाएं, तो वो अच्छा perform करेगा क्योंकि intelligent है, और वो अपने career को भी choose कर पाएगा, तो पेरिन का question यह था कि फिर हम और कैसे उसको safe कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ उन्हें समझ में आ गया था कि अगर हमने science दिला भी दी, तो भी वो entrance exams में उसको anxiety रहेगी, stress रहेगा, और वो perform नहीं कर पाएगा, तो उन्हें ने का, अच्छा फिर यह बताईए कि हम कौन से subjects ले, तो maths उनका था कि maths तो होनी चाहिए, तो मैंने का, ठीक है, maths ले, literature, English literature है, जिस बच्चे को writing contents पर जाना था, साथ में मैंने का कि options हैं, psychology में चले जाएं, economics ले ले, या अपने humanities में history है, political science है, sociology है, और subjects को ले सकता है, या litigation में वो legal उसको भी ले सकता है, तो उनको यह समझ में है कि ठीक है, मान लीजे, आज यह बच्चे में literature का है, दो साल बाद, वो literature का खतम हो गया, कम से कम वो entrance exam में, BBA में बैठ जाएगा, या law की तरफ चला जाएगा, या simple जब अपना कोई honors करना चाहेगा, तो कर सकता है, तो यहाँ, parent को समझ में आया कि future जो है, वो broader sense में हम उसको अगर लेके चलें कि दो साल बाद उसका interest खतम भी हो गया, तो वो अपनी, उनी subject के साथ आगे भी career बना सकता है, तो इस तरीके से parent ने जब सुना, समझा बच्चे को, तो उसकी anxiety, stress दोनों डाउन हुए, और parent को भी समझ में आया, कि हाँ, हमें उसकी सला माननी है, तो वो एक expert की सला के साथ, उसको बच्चे को, दोनों के relationship बहुत अच्छे हुए, हम सारी बात से ये बात समझ आती है, कि सुनना और समझना कितना जरूरी है, पहले माबाप और बच्चे, दोनों ही एक दूसरे को सुनने के लिए तयार नहीं थे, बट फिर भी तारीफ करनी पड़ेगी माबाप की, जो एक expert के पास लाके, उसकी बात सुनने के लिए वो तयार थे, तो बच्चे की बात आपने सुनी, फिर parents की बात सुनी आपने, फिर दोनों ने एक दूसरे की बात सुनी और इसकी anxiety और घबराहट जो है वो ठीक हो गई, और उनको एक interesting solution भी मिल गया, जिसके बारे में उन्होंने सोचा भी नहीं था, because आपका background psychology और special education दोनों में हैं लाइफ जो decisions होते हैं, जाए वो छोटे हो या बड़े हो जब हमारी बात सुनी जाती है, समझी जाती है तब तो वो solutions की तरफ है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि conflicts होते हैं, आपस में disagreement होते हैं सामने एक दूसरे की बात को सुनना ही नहीं जाते हैं समझना तो बाद में आता है, जब वो सुनते नहीं है, समझते नहीं है conflicts पैदा होते हैं, तब जाकर के एक expert से हमें सला लेना चाहिए कि हम किस तरीके से इस matter को resolve करें तो जो counselor या therapist होंगे, वो उनको सुनेंगे, समझेंगे उसी के उनके environment के हिसाब से फिर उनको कोई advice देंगे, तो जिस तरीके से advice दी जाएगी, और इवो scientific approach होगी, क्योंकि वहाँ पर counselor बायस नहीं है, तो third person की जो advice होती है और दोनों लोगों का agreement आता है, वो हमेशा यह समझा जाता है कि mutual concern के साथ ही decision लिया गया है मैं मैं आपसे पूछना चाहूँगा as an expert की counselor या psychologist या therapist और professional है, वो किन-किन area में लोगों की मदद कर सकता है और कभी यह मदद की जूरत पढ़ती है sir, जो counseling है, वो हमारी wider range पर है, जैसे कि मैं लिजए career counseling हो गए, जैसे बच्चे को subject choose करना है तो किस subject में उसकी strength है, किस subject में वो बहुत अच्छे से perform करेगा, उसमें सलह ले सकते है, career counselor के तरूँ या बच्चे के relationships पर है, जैसे एक से 12 तक के बच्चों के coping mechanism में, उने adjust नहीं कर पारे classes में या उनके break-ups हो रहे हैं, वहाँ पर वो therapist को मदद ले सकते हैं, colleges में बच्चों को अपना career option चूज करना है, वहाँ पर ले सकते हैं family counseling के जरूरत होती है, क्योंकि family में सारे member एक साथ हैं, लेकिन disagreement बहुत जादा है, उनके अंदर fights बहुत पढ़ रहे हैं, family counseling के जरूरत है, couple counseling के जरूरत है, pre marriage counseling के जरूरत है, कि जब आदमी शादी के लिए prepare है या नहीं है, जिनके साथ वो शादी कर रहे हैं, क्या उन दोन की compatibility होगी या नहीं होगी, तो marriage counseling, pre marriage counseling होगी हमारी, वहाँ पर जरूरत होती है, old age में भी counseling की बहुत जरूरत होती है, जैसे माली जब companion हमारा चला गया, तो parents बच्चों के साथ रह रहे हैं, वहाँ पर उनके disagreement आ रहे हैं, वहाँ पर एक old age person को counseling की जरूरत है, वहाँ पर भी एक therapist का बहुत अच्छा रूल है, क्योंकि काफी old age cases तो आपने देखे हैं, आपने देखे हैं, कि उनमे anxiety होने लगती है, stress होने लगता है, panic attacks आने लगते हैं, डिप्रेसिव हो जाते हैं, वहाँ पर एक therapist का बहुत अच्छा रूल होता है, कि family dynamics को देखते हूँ, इनको इनक तो counseling के बारे में हमने समझा कि सुनना है, समझना है, as an expert राय देनी है, और different type की counseling है, तो मैं जैसे alcoholic anonymous होता है, narcotic anonymous होता है, या कई वर ऐसा होता है कि आर्थ को यह का जाता है, तो उन सब लोगों को मिलके मदद की जाती है, उस part को क्या कहते हैं? सर, इसको हम group counseling बोलते हैं, और अभी कही जगे hospitals में भी, जो cancer department है, वहाँ पर भी psychologist है, वहाँ पर cancer patient की counseling की जाती है, तो हम बेसिकली सारे कठे होते हैं, और अपना दुख दर्द बाढ़ते हैं, ताकि वह हलका वहसूस करें, जी सर, उस पर patient की भी counseling होती है, family counseling भी होती है, क् इतना बड़ी घटना परिबार में घटी है, तो उनके लिए therapy group sessions होते हैं, और आजकल तो gynecologist के भी counselors होती है, जो कैसे parenting करना है, कैसे पूरी pregnancy की stages को समालना है, तो वहाँ पर भी group counseling होती है, तो वहाँ पर भी group counseling होती है, तो इसका मतलब बेसिकली सुनना, समझना, और as an expert, जो science कहती है, उसका best opinion आपको मिले, तो counseling का मतलब हुआ giving advice, लेकिन सही advice, और अकसर यह देखा गया है, कि हम सुनते होने के, जिसको हम trust और respect करते हैं, बिलकुम, sir, so counselor का जो role है, सबसे पहले कि पूरी बात सुने, समझे, family को सुने, या जो लोग couple के रूप में आ रहे हैं, उ और वो सलहा उनको दे, जो उनके environment में setup होती है, तो उसे सबसे ज़्यादा advantage जो counseling लेने आए हैं, उनको यह को कि उसी environment पे उनको जाना है, वही पर उनको अपनी coping strategy को adopt करना है, दोस्तों इस वीडियो में आपने सुना और समझा कि सुनना और समझना कितना important होता है, और यह family members और friends बहुत अच्छे से करते हैं, और अक्सर friends जादा अच्छे से करते हैं, क्योंकि हमारी बात को जादा दिल से सुनते हैं और समझते हैं, बट अगर ऐसा family members और friends नहीं कर पाते हैं, तो आपको expert की जुरत पढ़ती है, और आने वाले समय में हम सभी psychiatric और psychological problems के साथ, जो भी चाहे वो child secretary के हो, चाहे वो marital या marriage के लिए के problems हो, चाहे वो school के बच्चों की problems हो, या office की problems हो, उसमें जब बात नहीं बन पाती है, उसके बारे में हम concern के role के बारे में detail में बात करेंगे, different videos में, उसके लावा online course भी आपको मिलेगा, जिसका link आपको description में मिल जाएगा, already य मेरी तरह से और सारी के में में की तरह से धन्यवाद